आज हम दोस्तों बात करने वाले हैं कमाटागारू प्रकरण और दिल्ली दरबार तीन। तैयार रहिएगा, इतना शानदार दोस्तों आपको यहां पर जानकारी दूंगा, क्या है एक एक करके सभी चीजों पर चर्चा करेंगे। बहुत ही अच्छे रूप से देखना होगा। अगर आपने दोस्तों कमाटागारू प्रकरण यहां पर आज सुन लिया तो आप जिंदगी भर नहीं भूलेंगे, ऐसा आपको बताने वाला हूं। बोले दिल्ली दरबार हो, कमाटागारू प्रकरण हो, दोनों ही दोस्तों इस क्लास के अंत में जो भी चीजें होंगी वो गजब की ही होंगी। आप जानते हैं इससे पहले गजबन सीरीज चली थी, वो भी गजब की थी, और ये भी चलेगी तो गजब ही चलेगी। आप सभी को मैं बताना चाहूंगा दोस्तों, ये बात है सन 1914 की। कमाटागारू प्रकरण है, ये कब हुआ था? वर्ष 1914 में हुआ था। इसकी कहानी हमें सुननी होगी बहुत ही शानदार तरीके से। दोस्तों आप सभी को पता होना चाहिए कि उस समय कनाडा कनाडा के अंदर घटित हुआ था ये कमाटागारू प्रकरण की घटना, ये कनाडा में हुई थी। तो ध्यान रखिए दोस्तों, इसमें कोलकाता का बजबज बंदरगाह भी शामिल है और कनाडा भी शामिल होगा, वैंकूवर शहर कनाडा का शामिल होगा। सुने इसके बारे में। उस समय कनाडा की बात करें या भारत की बात करें, दोनों ब्रिटिश साम्राज्य का हिस्सा थे वर्ष 1914 में। तो 1908 में दोस्तों कनाडा के अंदर एक कानून बनाया जाता है। कनाडा के अंदर एक कानून बनाया जाता है जिस कानून का नाम होता है दोस्तों कंटिन्यू पैसेज रेगुलेशन। कनाडा में ध्यान रखिए दोस्तों, एक एक कहानी मैं यहां पर लिखता जा रहा हूं। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं दोस्तों कनाडा की। किसकी बात कर रहे हैं? कनाडा की। सुनिएगा, कनाडा के अंदर दोस्तों वर्ष 1908 में, कनाडा के अंदर दोस्तों वर्ष 1908 के अंदर एक कानून बनाया जाता है। क्या बनाया जाता है? कानून बनाया जाता है। यह कानून क्यों बनाया जाएगा मैं आपको बताया जाऊंगा। तो यहां पर बनाया जाता है कंटिन्यू, ध्यान रखिए कंटिन्यू बहुत ही पासेज रेगुलेशन। क्या है? कंटिन्यू पैसेज रेगुलेशन। ये दोस्तों क्या बनाया जाता है? एक नियम बनाया जाता है, कानून बनाया जाता है, कंटिन्यू पैसेज रेगुलेशन। ये क्या बनाया जाता है दोस्तों? यहां पर ये एक कानून बना दिया जाता है, कंटिन्यू पैसेज रेगुलेशन। ये दोस्तों कानून क्या है इसके बारे में सुने। ये कानून क्या है? इस कानून के तहत दोस्तों ये कंटिन्यू पैसेज रेगुलेशन है, ये क्या है? इसके तहत ये बात बोली गई थी, कुछ शर्तें निर्धारित की गई थी। अगर आप कनाडा में जाना चाहते हो, अगर शर्तें किस लिए, अगर आप कनाडा में जाना चाहते हो यानी कि कनाडा में जीवन यापन करना चाहते हो, कनाडा में जाने के लिए, कनाडा में जाने के लिए कुछ शर्तें निर्धारित की। कनाडा में जाने के लिए 1908 में दोस्तों कुछ शर्तें निर्धारित कर दी गई। ये शर्तें क्या थी आइए देखते हैं। पहली शर्त दोस्तों, पहली शर्त यह थी कि अगर आप कनाडा जाना चाहते हो, कनाडा आना है, अगर आपको कनाडा आना है, कनाडा आना है, कनाडा आना है तो सीधा अपने देश से आए। तो दोस्तों ध्यान रखें, तो सीधा अपने देश से आए, सीधा अपने देश से आए। यानी कि मान लीजिए उस समय अगर भारतीयों को कनाडा जाना है तो वो सीधा अगर इंडिया से कनाडा जाएंगे तब उन्हें कनाडा में रहने दिया जाएगा, वरना कनाडा में उन्हें रहने नहीं दिया जाएगा, उन्हें वहां से भगा दिया जाएगा। ठीक है, तो कनाडा आना है तो सीधा अपने देश से आए। और दूसरी शर्त यह रख दी, कनाडा आना है, कनाडा आना है तो जेब में 200 डॉलर होने चाहिए, तो जेब में 200 डॉलर होने चाहिए। अब 200 डॉलर थोड़े नहीं होते, 200 डॉलर होने चाहिए। ये दोनों शर्तें जो पूरी करेगा उसे ही दोस्तों क्या किया जाएगा, उसे ही वहां पर कनाडा में रहने दिया जाएगा, बाकी को नहीं। अभी ऐसे कानून क्यों बनाए गए? तो दोस्तों 1908 तक <laughs> आप जानते हैं आज कनाडा की एक चौथाई जनता भारतीय है, यानी खास करके खास करके उसमें भी ज्यादातर सिख समुदाय है, एक चौथाई जनता। जस्टिन ट्रूडो उनके वहां के दोस्तों आप जानते हैं राष्ट्रपति हैं, उन्होंने 2016 में शायद संसद में माफी मांगी थी कमाटा गरु प्रकरण के लिए, संसद में माफी मांगी थी, आप जानते होंगे, 2016 की बात है। <clears throat> ये क्यों बनाया गया कानून, इसके बारे में सुने। यह कानून इसलिए बनाया गया क्योंकि 1908 तक कनाडा के अंदर 4000 भारतीय जाकर वहां पर रहने लगे थे, 4000। तो वहां के लोग चिढ़ने लगे भी ये एक गोरों का देश है, यहां पर कहां पर ये ब्लैक लोग आकर रहने लगे, उनको चिढ़ होने लगी, ये बहुत ज्यादा चिढ़ थी। उन्होंने इसके बारे में ब्रिटिश जो रियासत थी, ब्रिटिश साम्राज्य था, उसको पत्र लिखा कि आप इसके ऊपर कंट्रोल लगाएं, ये भारतीय यहां क्यों आ रहे हैं। अब दोस्तों जो भी था, जो भी यहां पर होता था, वो सारे अपने जीवन यापन करने के लिए कनाडा चले जाते थे, अच्छा जीवन जीना है तो। तो ब्रिटिश साम्राज्य को दोस्तों इसे चेताया गया भी यहां पर भारतीय बहुत ज्यादा संख्या में रहे, इनके ऊपर कंट्रोल लगाएं। तब ब्रिटिश साम्राज्य ने कहा आप कानून बना दीजिए। तो दोस्तों ये कानून बना दिया गया एक कंटिन्यू पैसेज रेगुलेशन। अब दोस्तों क्या होता है, कंटिन्यू पैसेज रेगुलेशन एक कानून बना दिया जाता है। तो ध्यान रखिए दोस्तों, बीच में 1908 में बना दिया गया था। अब दोस्तों इस कंटिन्यू पैसेज रेगुलेशन में बीच में क्या कर दिया गया, बीच में दोस्तों इसे रद्द कर दिया गया था। बीच में दोस्तों कुछ समय के लिए इसे रद्द कर दिया गया, बीच में थोड़े से समय के लिए इसे क्या कर दिया गया, रद्द कर दिया गया। और रद्द होते ही दोस्तों वहां पर 35 भारतीयों की एंट्री हो गई। बीच में क्या हो गया, 35 भारतीयों को वहां रहने के लिए इजाजत दे। 35 भारतीयों की जैसे रद्द हुआ तो कुछ समय के लिए तो 35 भारतीयों की वहां पर और एंट्री हो गई। क्या हो गई, एंट्री हो गई। जैसे ही 35 भारतीयों की वहां पर और एंट्री हुई दोस्तों, तो उस समय दोस्तों हांगकांग के अंदर उसी समय 35 भारतीयों के एंट्री हुई तो उस समय दोस्तों हांगकांग के अंदर, हांगकांग के अंदर दोस्तों एक व्यक्ति रहते थे गुरदीप सिंह। कौन रहते थे दोस्तों, एक व्यक्ति थे जिनका नाम क्या था, तो आप सभी को ध्यान रखना है। उस समय दोस्तों एक व्यक्ति रहते थे, बहुत ही अच्छे से आप सभी को ध्यान रखना है अच्छे रूप से। तो उस समय एक व्यक्ति रहते थे, मैंने आपको अभी बताया है, क्या नाम था उनका, गुरदीप सिंह जी था। तो भाई गुरदीप सिंह जी ने क्या किया दोस्तों, गुरदीप सिंह के बारे में सुने। जब एंट्री हुई तो गुरदीप सिंह ने सोचा क्यों ना ऐसे करते हैं, हम भी क्या करते हैं, कनाडा चलते हैं। तो गुरदीप सिंह ने दोस्तों एक जहाज को किराए पर ले लिया। एक जहाज को क्या कर लिया दोस्तों, एक जहाज किराए पर लिया। इस जहाज का नाम ही कमाटा गारू था। इस जहाज का नाम ही क्या था, इसी जहाज का नाम था कमाटा गारू। कमाटा, ध्यान रखिए, कमाटा मारू, सॉरी कमाटा मारू, इसी जहाज का नाम था कमाटा kamagatamaru, सॉरी कमाटा, kamagatamaru, kamagatamaru इस जहाज का नाम था, कामागाटा मारू। मैं लिख रहा हूं कमाटा मारू बोल रहा हूं बार बार, उसके लिए माफी चाहूंगा। कामागाटा मारू इस जहाज का नाम था। यह जहाज अगर देखें, ये एक जहाज व्यापारिक जहाज था। यह कैसा जहाज था दोस्तों? एक व्यापारिक जहाज था जो अक्सर कोयला ढोने के लिए काम में लिया जाता था, जो अक्सर कोयला ढोने के लिए क्या लिया जाता था, काम में लिया जाता था। कोयला ढोने वाला जहाज था, कोयला ढोने वाला एक जहाज था। तो इसके ऊपर दोस्तों तीन सौ छिहत्तर लोग बैठते हैं। इसके ऊपर कितने लोग बैठते हैं? तीन सौ छिहत्तर लोग बैठते हैं। और दोस्तों वो सारे लोग ध्यान रखिएगा, सारे कहां और चल देते हैं? गुरदीप सिंह की दोस्तों नेतृत्व में सारे के सारे कनाडा की ओर चल देते हैं। हालांकि दोस्तों कनाडा की ओर चलते हैं तो गुरदीप सिंह को सारी शर्तें पता थी। गुरदीप सिंह को दोस्तों सभी शर्तों का पता था। गुरदीप सिंह जो व्यक्ति हैं उन्हें दोस्तों सभी शर्तों के बारे में अच्छे तरीके से पता था भी वहां पर ये ये शर्तें होगी। लेकिन दोस्तों फिर भी गुरदीप सिंह क्यों चले? गुरदीप सिंह इसलिए चले दोस्तों क्योंकि वहां पर एक कमेटी थी। वहां पर दोस्तों एक कमेटी थी, उस कमेटी का नाम मैं आपको बता देता हूं। उस कमेटी का नाम क्या था? तो वहां पर दोस्तों एक कमेटी थी जिसका नाम था खालसा कमेटी। उस खालसा कमेटी ने दोस्तों आश्वासन दिया था, खालसा कमेटी थी वहां पर, खालसा समिति थी, यानी खालसा संघ था एक। उसने आश्वासन दिया था कि आप यहां पर आओ और आपके लिए हम दोस्तों कनाडा सरकार से बात करेंगे, आप सभी आ जाओ, हम कनाडा सरकार से दोस्तों आपके लिए बात कर लेंगे। तो दोस्तों इसलिए गुरदीप सिंह क्या करते हैं, इसलिए दोस्तों गुरदीप सिंह 4 अप्रैल सन 1914 को यह जहाज लेकर कनाडा की ओर चल पड़ते हैं। कब चलते हैं तो आप सभी को ध्यान रखना है, 4 अप्रैल सन 1914 को दोस्तों जहाज लेकर कनाडा की ओर चल पड़ते हैं। 4 अप्रैल सन उन्नीस सौ चौदह को वहां पर चल पड़ते हैं, ये आप सभी को अच्छे रूप से पता होना चाहिए, यानी कि यात्रा प्रारंभ हो चुकी है वहां पर। तो दोस्तों जब वहां पर चलते हैं तो ध्यान रखिए इन्हीं एक सौ छिहत्तर लोगों में दोस्तों आप सभी को अच्छे रूप से पता होना चाहिए कि एक सौ छिहत्तर लोगों में से एक सौ चौदह लोग कैसे थे, तो सिख फौजी थे, सिख फौजी थे दोस्तों, सिख रिटायर्ड फौजी थे, सेवानिवृत्त फौजी थे, जो कभी ना कभी ब्रिटिश सेना की ओर से लड़े थे, जो ब्रिटिश सेना के अंदर शामिल थे, कभी ब्रिटिश सेना में शामिल हुआ करते थे। एक सौ चौदह, एक सौ चौदह लोग थे। तो गुरदीप सिंह ने एक सौ, तीन सौ छिहत्तर में से एक सौ चौदह लोग ऐसे भी थे। और गुरदीप सिंह ने एक तो सोचा कि खालसा संघ के द्वारा यह बात कही जा रही है कि वहां पर सरकार से बात करेंगे तो हमारी एंट्री हो जाएगी, और दूसरा हमारे साथ एक सौ चौदह लोग, और वो भी सिख फौजी जो ब्रिटिश साम्राज्य की तरफ से लड़े थे, ब्रिटिश सेना, तो इसलिए हमारी एंट्री तो वहां पर हर हाल में हो जाएगी, ये बात उन्होंने सोची। अब दोस्तों जैसे ही ये जहाज तेईस मई, ध्यान रखिए तेईस मई उन्नीस सौ चौदह को वैंकूवर पहुंचता है। तेईस मई सन उन्नीस सौ चौदह को कहां पर पहुंचता है ये जहाज? तेईस मई उन्नीस सौ चौदह को यह जहाज वैंकूवर में पहुंचता है। कहां पर पहुंचता है? वैंकूवर, कनाडा के अंदर पड़ता है, वहां पर पहुंचता है। और जैसे ही वहां पर पहुंचता है दोस्तों तो कनाडा की सरकार के द्वारा उन पर नीचे उतरने से रोक लगा दी जाती है। कनाडा सरकार उन पर क्या कर देती है? कनाडा सरकार उनके ऊपर रोक लगा देती है।
कनाडा सरकार उनके ऊपर क्या लगा देती है, रोक लगा देती है, कहते हैं कि आप नीचे नहीं उतर सकते, आपको कनाडा के अंदर दोस्तों शरण नहीं दी जाएगी। यह बात इनको स्पष्ट रूप से यहां पर बोल दी जाती है। अब दोस्तों इन्हें बोली जाती है तो तीन सौ छिहत्तर लोग हैं। अब दोस्तों जहाज लगातार दो माह तक वहां खड़ा रहता है, दो माह तक समुद्र के अंदर खड़ा रहता है, तट से एक किलोमीटर दूर दो माह तक समुद्र में जहाज खड़ा रहता है। अब दोस्तों जो भी भोजन सामग्री थी वो सारी समाप्त हो जाती है। उस समय दोस्तों भोजन सामग्री क्या हो जाती है, समाप्त हो जाती है। तो ये लोग दोस्तों जो कनाडा सरकार है उसे पत्र लिखते हैं, यानी कि कनाडा की कोर्ट को एक पत्र लिखते हैं, भोजन सामग्री समाप्त हो गई है और दोस्तों कनाडा की सरकार उन्हें वहां पर उतरने नहीं दे रही, तो कनाडा कोर्ट को दोस्तों ये सारे लोग तीन सौ छिहत्तर लोग एक पत्र लिखते हैं। कनाडा कोर्ट भी क्या करती है, इस पत्र को दोस्तों सात जुलाई को खारिज कर देती है। सात जुलाई को वो कनाडा कोर्ट भी इस पत्र को क्या कर देती है, खारिज कर देती है कि आप यहां पर नहीं उतर सकते, आपको यहां पर नहीं रहने दिया जाएगा। अब दोस्तों ये बात होगी, तो इसके लिए दोस्तों ध्यान रखिए, अच्छे रूप से मैं एक चीज बताना चाहूंगा, ये इतने सारे लोग थे, इतने सारे लोग थे दोस्तों, ध्यान रखिएगा, जब इतने सारे लोगों की बात आई तो दोस्तों एक चीज का ध्यान रखिए अच्छे रूप से, जब ये सारी घटना हुई, ये सारी घटना हुई तो वहां पर दोस्तों एक व्यक्ति थे, बहुत ही अच्छे रूप से सुनिएगा दोस्तों, अच्छे रूप से ध्यान रखना है, वहां पर एक व्यक्ति थे डॉक्टर विल्की, उन्होंने इस बात का विरोध भी किया था। तो ध्यान रखिए, जहां वहां पर जब उतरने नहीं दिया गया इन्हें, तो वहां पर कनाडा के एक व्यक्ति थे दोस्तों, तो कनाडा के ध्यान रखिए, कनाडा के एक व्यक्ति थे, कनाडा के क्या थे, एक व्यक्ति थे, <clears throat> Canada के एक व्यक्ति थे जिनका नाम था डॉक्टर विल्की, डॉक्टर विल्की। तो ध्यान रखिए दोस्तों, डॉक्टर विल्की ने इस बात का विरोध किया। डॉक्टर विल्की ने क्या किया, इस बात का विरोध किया और बोला कि आप सभी इन लोगों को कनाडा में क्यों नहीं, क्यों नहीं रहने दे रहे, इस बात का विरोध किया कि कनाडा में क्यों नहीं रह सकते, ये भारतीय रह सकते हैं, क्यों नहीं रह सकते, क्योंकि कनाडा भी एक ब्रिटिश साम्राज्य का हिस्सा है और भारत भी ब्रिटिश साम्राज्य का हिस्सा है, तो क्यों ऐसा नहीं करने दिया जा सकता, मतलब इन्हें क्यों नहीं उतरना दिया, इन्होंने विरोध किया। जब इन्होंने विरोध किया दोस्तों तो चौबीस लोगों को अनुमति दे दी जाती है। तो क्या होता है, चौबीस लोगों को कनाडा में रहने के लिए अनुमति मिल जाती है। तो उनमें से चौबीस लोगों को क्या मिलती है, अनुमति मिल जाती है, कनाडा में रहने के लिए अनुमति मिल जाती है। लेकिन बाकी लोगों को यहां पर दोस्तों अनुमति नहीं दी जाती, बाकी लोगों को यहां पर अनुमति नहीं जाती, नहीं दी जाती। तो ध्यान रखिए, चौबीस लोगों को अनुमति मिल चुकी है, अन्य लोगों को दोस्तों ध्यान रखिएगा, अन्य लोगों को वहां पर दोस्तों अनुमति नहीं मिलती। अब बाकी लोगों को कनाडा सरकार कहती है कि आप चले जाओ, सरकार कहती है दोस्तों कि आप चले जाओ, तो आप सभी को अच्छे रूप से ध्यान रखना होगा दोस्तों, वहां से उतरने की अनुमति मिलती है कितने लोगों को, सिर्फ चौबीस लोगों को। और यह अनुमति कब मिली थी, यह अनुमति मिलती है दोस्तों तेईस जुलाई उन्नीस सौ चौदह को। यह अनुमति कब मिलती है, तेईस जुलाई उन्नीस सौ चौदह को। और दोस्तों जो बाकी शेष लोग बच गए, जो शेष लोग बचे दोस्तों तीन सौ छिहत्तर में से शेष लोग जो भी बचे, वो सभी क्या करते हैं, उन सभी को दोस्तों वहां से कहते हैं कि आप चले जाओ। उन सभी लोगों को कहा जाता है इन लोगों को तो यहां पर रह सकते हैं, बाकी सारे क्या चले जाओ।
तो दोस्तों वहां से वे सभी लोग 24 जुलाई को चलना प्रारंभ करते हैं। उन्होंने सोचा चलो यहां पर तो प्रवेश नहीं मिला तो ऐसा करेंगे हम जहां से आए वहीं पर चलेंगे, हांगकांग चलेंगे, जापान चलेंगे। लेकिन दोस्तों 24 जुलाई को वैंकूवर से वापस वो चलना प्रारंभ करते हैं, वैंकूवर से वापस चलना प्रारंभ करते हैं, वैंकूवर से वापस चलना प्रारंभ करते हैं। अब जैसे ही वापस चलना प्रारंभ किया दोस्तों तो सबसे बड़ी समस्या आ जाती है। उसी दौरान 28 जुलाई को प्रथम विश्व युद्ध की घोषणा हो जाती है। उसी दौरान क्या हो जाती है, 28 जुलाई को दोस्तों जो प्रथम विश्व युद्ध है उसकी घोषणा हो जाती है। अब प्रथम विश्व युद्ध की घोषणा होती है तो दोस्तों ब्रिटिश सरकार क्या कहती है, जैसे ही प्रथम विश्व युद्ध की घोषणा होती है दोस्तों, जैसे ही प्रथम विश्व युद्ध की घोषणा होती है, अभी युद्ध शुरू हो गया तो जापान और हांगकांग तो अब ये लोग जा नहीं सकते। तो ब्रिटिश सरकार दोस्तों क्या कहती है, ब्रिटिश सरकार इन लोगों को सीधा भारत आने के लिए बोलती है। ब्रिटिश सरकार दोस्तों जो शेष लोग बच गए हैं, ब्रिटिश सरकार इन लोगों को दोस्तों सीधा कहती है कि आप भारत आ जाइए, आप क्या आ जाइए, भारत आइए। तो दोस्तों ये क्या करते हैं, भारत की ओर चलते हैं और भारत में दोस्तों ये सीधा कहां पर पहुंचते हैं, कोलकाता में पहुंचते हैं। और कोलकाता में भी कहां पर दोस्तों, बजबज नामक स्थान पर पहुंचते हैं। अब जैसे ही कोलकाता पहुंचते हैं तो कोलकाता सबसे बड़ी बात है, ये कोलकाता कब पहुंचे तो आप सभी को पता होना चाहिए 27 सितंबर को दोस्तों ये कोलकाता पहुंचते हैं। कब पहुंचते हैं, 27 सितंबर को दोस्तों ये 1914 को कोलकाता वापस पहुंचते हैं। जब ये कोलकाता वापस पहुंचे दोस्तों तो ब्रिटिश साम्राज्य की जो सरकार थी उसने ये कहा कि इन सभी लोगों को गिरफ्तार कर लो, इन सभी लोगों को क्या कर लो दोस्तों, इन सभी लोगों को गिरफ्तार कर लो। अब जब गिरफ्तारी की बात आई तो इन सभी लोगों ने दोस्तों गिरफ्तारी का क्या किया, विरोध किया। जब विरोध किया दोस्तों तो सरकार ने गोली चलाने के आदेश दे दिए। तो सरकार ने क्या कर दिया दोस्तों, सरकार ने गोली चलाने के आदेश दे दिए। अब जैसे ही गोली चलाने के आदेश दिए तो दोस्तों इसमें से बहुत सारे लोग, काफी लोग मारे गए। कितने लोग मारे गए तो आप सभी को पता होना चाहिए कि 28 लोगों की इसके अंदर मृत्यु हो गई। इसके लिए दोस्तों 28 लोगों की मृत्यु हो गई। कितने लोगों की, 28 लोगों की मृत्यु हो गई। ध्यान रखिए दोस्तों, बाद में दोस्तों ध्यान रखिए 28 लोगों की मृत्यु हो गई। ये जो घटना है, ये जो पूरा घटनाक्रम है दोस्तों, ये जो पूरा घटनाक्रम है, ये जो घटनाक्रम हुआ है पूरा, इसी को क्या बोला गया है तो आप सभी को पता होना चाहिए, इसी को कामागाटा मारू कहा जाता है, कामागाटा मारू प्रकरण कहा जाता है। इसी को क्या कहा जाता है, कामागाटा मारू प्रकरण कहा जाता है। दोस्तों इन जो लोग मरे हैं, 28 लोगों की मृत्यु हुई है, इनकी दोस्तों, इन लोगों की ध्यान रखिए, इन लोगों की लड़ाई लड़ने के लिए, इन लोगों की लड़ा-, लड़ाई लड़ने के लिए दोस्तों एक कमेटी का भी गठन होता है, एक कमेटी का भी गठन होता है जिसका नाम था शोर कमेटी। इन लोगों की लड़ाई लड़ने के लिए, इन लोगों की दोस्तों बढ़िया तरीके से क्यों मारे गए इन लोगों को, इसकी जांच करवाने के लिए एक शोर कमेटी का भी गठन की मांग की जाती है, शोर कमेटी भी बनाई जाती है। तो आप सभी को ध्यान रखना, यही घटनाक्रम क्या कहलाता है, कामागाटा मारू प्रकरण कहलाता है। अब आइए बात करते हैं, एक बार मैं फिर से बता देता हूं कामागाटा मारू प्रकरण क्या है। वर्ष 1908 में कनाडा के द्वारा दोस्तों एक कानून बनाया जाता है जिसे क्या बोला गया है, कंटिन्यू पैसेज रेगुलेशन बोला जाता है। अब ये कानून के तहत क्या कहा कि अगर कोई कनाडा आएगा तो सीधा अपने अपने देश से आएगा, और देश से आएगा तो 200 डॉलर जेब में होने जान, होना जरूरी है।
ठीक है, <clears throat> तो ये आप सभी को ध्यान, ये क्यों बनाए, क्योंकि सारे लोग वहां पर जा रहे थे, कनाडा में रह रहे थे, तो कनाडा के लोगों को इनसे नफरत थी, बोले हम गोरे लोग ये काले लोग क्यों आएंगे। तो ब्रिटिश साम्राज्य का, ब्रिटिश साम्राज्य ने कहा कानून बना दीजिए फिर नहीं आएंगे। तो दोस्तों 1908 में कानून बनाया जाता है, 1908 में कानून बनाया जाता है। और ध्यान रखिए एक बात आप सभी को मैं बताना चाहूंगा, आप सभी को एक बात बताना चाहूंगा, उस दौरान दोस्तों एक गीत भी गाया गया था। ध्यान रखिए कनाडा में दोस्तों जब ये लोग प्रवेश कर रहे उस समय वहां के लोगों ने गीत गाया था इन लोगों का विरोध करने के लिए, भारतीय लोगों का विरोध करने के लिए, बोला था व्हाइट कनाडा फॉरएवर। ध्यान रखिए ये गीत गाया गया था, बहुत प्रसिद्ध है, कनाडा व्हाइट फॉरएवर। ध्यान रखिए क्या है कनाडा व्हाइट, ध्यान रखिए white Canada forever, long live the king, long live the king, ये गीत गाया था दोस्तों वहां के लोगों ने, व्हाइट कनाडा फॉरएवर। ध्यान रखिएगा white Canada forever long live the king, ये गीत भी वहां के लोगों ने गाया था। ये शर्तें रखी दोस्तों, बीच में थोड़ी सी ढील दी तो 35 लोगों को वहां पर भारतीयों को एंट्री मिल गई। तो हांगकांग में उसी समय गुरदीप सिंह जी रह रहे थे, व्यापारी थे। ये बोले चलो फिर हम भी चलते हैं वहां पर, बढ़िया जीवन जिएंगे। तो वहां पर वो जाने के लिए किराए पर एक जहाज लेते हैं, उसी का नाम था कामागाटा मारू। ये एक व्यापारिक जहाज था जो कोयला ढोने वाला जहाज था। इसमें तीन सौ छिहत्तर लोगों को चढ़ाया, जिनमें से एक सौ चौदह लोग सिख फौजी थे ब्रिटिश सेना के। ये दोस्तों जो जहाज है कनाडा के लिए 4 अप्रैल को अपनी यात्रा प्रारंभ करता है गुरदीप सिंह के नेतृत्व में। ये वहां पर जाते हैं, गुरदीप सिंह को क्या शर्तों का पता नहीं था? पता था, लेकिन वहां कनाडा के खालसा पंथ ने इनको कहा था, खालसा संघ ने, कि हम यहां पर ये कनाडा सरकार से बात कर लेंगे। लेकिन दोस्तों जैसे ही जहाज 23 मई 1914 को वैंकूवर कनाडा में पहुंचता तो कनाडा सरकार इन पर रोक लगा देती है, यहां पर प्रवेश नहीं मिलेगा। दो माह तक दोस्तों जहाज समुद्र में खड़ा रहता है, भोजन समाप्त हो जाता है। दोस्तों जब ये लोग भोजन सामग्री के लिए कनाडा सरकार को पत्र लिखते हैं, कनाडा सरकार भोजन सामग्री भी नहीं भेजती और दोस्तों 7 जुलाई को इनका पत्र खारिज कर दिया जाता है। दोस्तों ध्यान रखिए कनाडा का एक व्यक्ति है डॉक्टर विल्की, इन्होंने इस बात का विरोध भी किया था। तब 24 लोगों को वहां पर उतरने की अनुमति मिल गई 23 जुलाई 1914 को। बाकी शेष लोगों का भी यहां से चले जाओ आप। तो 24 जुलाई सन 1914 को वैंकूवर से दोस्तों ये कामागाटा मारू जहाज वापस चलना शुरू करता है। ये सोचते हैं चलो वहां पर वापस चलेंगे हम, जहां से हांगकांग जापान वापस चलेंगे। उसी दौरान दोस्तों 28 जुलाई सन 1914 को, 28 जुलाई सन 1914 को दोस्तों क्या हो जाता है, प्रथम विश्व युद्ध की घोषणा हो जाती है। तो ब्रिटिश सरकार इन शेष लोगों को कहती है कि सीधा आप भारत आ जाइए, और ये कहां पर पहुंचे, कोलकाता। कोलकाता कब पहुंचे, 27 सितंबर सन 1914 को जब यहां पर पहुंचे तो इनको गिरफ्तार करने की बात कही गई। इन लोगों ने विरोध किया तो इन पर गोलियां चलाई, 28 लोगों की मृत्यु हो गई। इन्हीं लोगों की दोस्तों लड़ाई लड़ने के लिए शोर कमेटी का गठन किया गया था। इसी पूरे प्रकरण को कामागाटा मारू प्रकरण कहा गया है। <clears throat> ठीक है, अगला सुनिएगा दोस्तों दिल्ली दरबार। दिल्ली दरबार की बात करें दोस्तों तो आप सभी को मैं याद दिलाना चाहूंगा दोस्तों, अच्छे रूप से आप सभी को अच्छे रूप से ध्यान रखना है दिल्ली दरबार क्या है। दिल्ली दरबार के बारे में हमें अच्छे रूप से पता होना चाहिए दिल्ली दरबार क्या है। तो आप सभी को बताना चाहूंगा दोस्तों, दिल्ली दरबार किस लिए गठित किया जाता था, सबसे बड़ी बात हमें यही ध्यान रखनी है दोस्तों। ध्यान रखिएगा दिल्ली दरबार क्यों लगाए जाते थे, 3 बार दिल्ली दरबार लगे हैं। आप सभी को अच्छे रूप से ध्यान रखना है अच्छे रूप से दिल्ली दरबार क्यों लगे। तो इंग्लैंड के जो भी राजा या रानी थे दोस्तों, उन्हें दोस्तों ध्यान रखिए क्या सबसे बड़ी बात है उन्हें दोस्तों शोभा, उन्हें दोस्तों ध्यान रखिएगा उपाधियां देने के लिए ये किए जाते थे। तो दिल्ली दरबार की अगर बात करें तो दिल्ली दरबार दोस्तों तीन बार आयोजित हुआ है। दिल्ली दरबार कितनी बार आयोजित किया गया है? दिल्ली दरबार दोस्तों तीन बार आयोजित किया गया है। एक बार तो 1877 में, ध्यान रखिए दोस्तों पहली बार कब आयोजित हुआ था दिल्ली दरबार? तो पहली बार दिल्ली दरबार दोस्तों 1877 में आयोजित हुआ। दूसरा दोस्तों दिल्ली दरबार है वो वर्ष 1903 के अंदर दोस्तों, कब? दूसरी बार, दूसरी बार दिल्ली दरबार कब लगा है? 1903 में लगा है। और तीसरी बार कब लगा था? तो हम कहेंगे दोस्तों तीसरी बार 1911 के अंदर लगा था। तीसरी बार कब लगा था? 1911 में लगा था। चलो हमने यहां पर बात की। पहली बार की बात करें दिल्ली दरबार की पहली बार, तो उस समय दोस्तों सबसे बड़ी बात आती है वॉइसरॉय कौन थे। सबसे बड़ी बात यही है लॉर्ड लिटन दोस्तों, उस समय वॉइसरॉय कौन थे? तो आप सभी कहोगे उस समय दोस्तों वॉइसरॉय लॉर्ड लिटन थे। कौन थे दोस्तों? लॉर्ड लिटन थे, लॉर्ड लिटन थे। दोस्तों ध्यान रखिएगा इस समय कौन थे? तो हम कहेंगे लॉर्ड कर्जन थे। इस समय तक कौन थे वॉइसरॉय? लॉर्ड कर्जन थे। इस समय दोस्तों कौन बन गए? तो हम कहेंगे लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय बन गए। कौन बन गए दोस्तों? लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय दोस्तों सेकंड इस समय वॉइसरॉय थे भारत के। तो तीनों के समय की मैंने वॉइसरॉय की बात कर ली, कौन कौन इस समय वॉइसरॉय था। अब बात आती है दोस्तों यहां पर इस समय विक्टोरिया की भारत की सम्राज्ञी घोषित किया गया। पहले दरबार में क्या हुआ, जो इंग्लैंड की रानी थी विक्टोरिया, <clears throat> विक्टोरिया को दोस्तों भारत की सम्राज्ञी घोषित किया जाता है। भारत की क्या करते हैं? भारत की यानी कि रानी घोषित करते हैं, सम्राज्ञी घोषित करते हैं। क्या घोषित करते हैं? सम्राज्ञी घोषित किया जाता है। और दोस्तों इस 1877 में जो पहला दिल्ली दरबार लगा था, इसकी मुख्य घटना या विशेषता क्या थी? इसमें था जो भी दोस्तों ये ब्रिटिश कंपनी थी, ब्रिटिश कंपनी थी दोस्तों, इस दिल्ली दरबार में यह सबसे महत्वपूर्ण क्यों है? क्योंकि ब्रिटिश कंपनी दोस्तों अपनी जो सत्ता थी वो किसे अब स्थानांतरित कर रही थी? ये ब्रिटिश सरकार को स्थानांतरित कर रही थी, इसलिए हमें पता होना चाहिए ब्रिटिश सरकार को क्या कर रही थी। ये सारी सत्ता ब्रिटिश सरकार को स्थानांतरित कर रही थी। किसे? ब्रिटिश सरकार को। यानी 1877 से पहले दोस्तों भारत के ऊपर किसका अधिकार होता था? तो आप जानते हैं अच्छे रूप से कि इससे पहले ब्रिटिश कंपनी का अधिकार रहा है, उसके बाद ब्रिटिश सरकार के अधीन आ गए। लॉर्ड कर्जन की बात की जाए दोस्तों, यह दूसरा दिल्ली दरबार लगा था। <clears throat> बिल्कुल दूसरी बार दिल्ली दरबार कब लगा है? तो 1903 में लगा है। लेकिन सबसे बड़ी बात है इस समय दोस्तों एडवर्ड सप्तम यहां पर आने थे। ये किस लिए लगाया गया था? एडवर्डम सप्तम के लिए। एडवर्डम, एडवर्डम सप्तम के लिए दोस्तों ये दिल्ली दरबार लगाया गया था, एडवर्डम सप्तम के लिए। और दोस्तों उनकी रानी थी कौन थी? तो आप सभी को ध्यान रखना है अलेक्जेंड्रा। अलेक्जेंड्रा ये इन दोनों के लिए लगाया गया था, अलेक्जेंड्रा इन दोनों के लिए ये लगाया गया था। लेकिन दोस्तों एडवर्ड सप्तम दोस्तों खुद यहां पर आते नहीं हैं और अपने भाई को भेज देते हैं। अपने भाई को दोस्तों ड्यूक ऑफ कनोट को यहां पर भेज दिया जाता है। ये खुद नहीं आते, अपने भाई को भेज देते हैं ड्यूक ऑफ कनोट को।
ड्यूक ऑफ कनोट को यहां पर भेज देते हैं, खुद नहीं आते। तो दूसरा दिल्ली दरबार उस समय लगा था। तीसरा जो दिल्ली दरबार लगा है वो दोस्तों ध्यान रखिए जॉर्ज पंचम के लिए लगाया गया था। किसके लिए लगाया गया था? जॉर्ज पंचम के लिए लगाया गया था। और ध्यान रखिए दोस्तों इसी दौरान क्या होता है, इसी दौरान बंगाल विभाजन को भी रद्द किया जाता है। इसी दौरान क्या होता है दोस्तों, इसी दौरान बंगाल विभाजन को भी रद्द किया जाता है। इसी दौरान दोस्तों दिल्ली को राजधानी घोषित किया जाता है, दिल्ली को राजधानी घोषणा की जाती है, दिल्ली राजधानी की क्या की जाती है, घोषणा की जाती है। तो ये बात आप सभी को अच्छे रूप से ध्यान रखनी है। हमने दोस्तों बहुत ही अच्छे रूप से इसके बारे में बात की है। बिल्कुल बंगाल विभाजन को रद्द कर दिया है, दिल्ली की जगह दोस्तों राजधानी किसको बना दी ये भी मैंने बता दिया, सारी जानकारी दी है। कह रहे हैं तीस पैंतीस दिन ये क्लास चलने दो। अरे भाई तीस पैंतीस दिन नहीं चल सकती मिस्टर एस एस, फिर क्लास का जो समय है वर्तमान में तो मैं चलने दे रहा हूं। ये क्लास देखिए आठ पैंतीस मिनट हो चुके आठ बजकर, लेकिन थोड़े दिन बाद में दोस्तों ये समय है मेरा लगातार क्या हो जाएगा, मतलब जोधपुर के अंदर थोड़ा सा क्या है काफी दूरी पर रहता हूं मैं, बहुत ज्यादा दूरी पर रहता हूं। एक तो वो भी देखना पड़ेगा, बहुत ज्यादा दूरी पर है। और दूसरा दोस्तों एक चीज ये भी है कि इस समय तक आप सारी घटनाएं पढ़ चुके होते हैं सुबह की। सबसे बड़ा मुद्दा तो यही है कि सारी घटनाएं अब तक पढ़ चुके होते हैं, इसलिए मैं सोचता हूं कि सुबह सुबह ये क्लास ली जा, ली जाए। तो ये आप सभी को ध्यान रखना है। तीनों दिल्ली दरबार बता दिए, अठारह सौ सतहत्तर में पहला, दूसरा उन्नीस सौ तीन, तीसरा उन्नीस सौ ग्यारह। कौन कौन वॉइसरॉय था उस समय? विक्टोरिया को भारत की सम्राज्ञी घोषित किया था, ब्रिटिश कंपनी से सत्ता को स्थानांतरित किया था। एडवर्ड सप्तम और अलेक्जेंड्रा के दोस्तों यहां पर लगाए, लेकिन एडवर्ड सप्तम नहीं आए, इनके भाई ड्यूक ऑफ कनोट को एडवर्ड सप्तम ने भेज दिया था। काफी लॉर्ड कर्जन काफी नाराज भी हुए थे। फिर देख सकते हैं तीसरा दिल्ली दरबार लगा लॉर्ड होर्डिंग द्वितीय के समय, बिल्कुल लॉर्ड होर्डिंग द्वितीय के समय जॉर्ज पंचम आए, बंगाल विभाजन को रद्द किया और दिल्ली को राजधानी घोषित किया दोस्तों। तो ये दिल्ली दरबार के बारे में है।
अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, सब्सक्राइब करें उत्कर्ष के यूट्यूब चैनल को और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी अब घर बैठे उत्कर्ष ऐप के साथ। अब पढ़ो कहीं भी कभी भी।